Hello guys, welcome to my channel. So guys, आज हम डिस्कस करेंगे एक Budget Gaming mouse के बारे में, जो जिस प्राइस रेंज में फिट होएगा वो होएगी अपनी 500, 1000 इवन 1500। सो गाइस, इस तीनों प्राइस रेंज के अंदर ये best gaming budget mouse है। सो गाइस, सबसे पहले इसके unboxing करेंगे, उसके बाद इसके फीचर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और गाइस अगर इसका कोई डिसपॉइंट या फिर डिसएडवांटेज होगी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज़, ये flipkart का खुद का ब्रांड है और इसका नाम है Flipkart dash series gaming mouse, जिसका मॉडल नंबर है g40। और गाइज़ इसका प्राइस है 540 रुपी ओनली। और अगर गाइज़ कोई स्पेशल ऑफर आता तो ये 350 रुपी के अंदर आसानी से मिल जाता है। सो गाइज़, इसका फर्स्ट इंप्रेशन तो बहुत अच्छा है। और गाइज़ इसकी जो वायर है वो बहुत ही ज़्यादा ब्रांडेड है और ये जो है आपको नॉर्मली 2000 या फिर 3000 Gaming mouse की series के अंदर देखने को मिलती है। सो गाइज़, हमने mouse को तो सेट कर लिया है क्योंकि इसका सेटअप वगैरह तो है नहीं। तो यहाँ पे आपको एक DPI button देखने को मिलेगा जिस पे आपको 4 लेवल आप एडजस्ट कर सकते हैं। और आप अगर कंटिन्यूसली प्रेस रखेंगे तो यहाँ पे इसका ये लाइटनिंग इफेक्ट को ऑफ करने का ऑप्शन भी दिया गया है। तो गाइज़ ये इसकी बहुत ही अच्छी बात है, ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आपको DPI देखने को मिलेगी 1200, 1600, 2400 और 3200। सो गाइज़ ये बाय डिफ़ॉल्ट है। अब मैं इसकी DPI को चेंज कर रहा हूँ, ये हमारी 1600 पे आ गया है। ये आपका कर्सर इस टाइप से मूव करेगा। अब गाइज़ मैं आपको दिखाता हूँ ये 2400 पे कैसे मूव करेगा। ये हमारी 2400 यानी 2400 DPI पे ये सेट है। ये गाइज़ हमारी 2400 DPI और गाइज़ ये लास्ट हमारी 3200 DPI। सो इसके अंदर तो बहुत ही ज़्यादा फास्टली मूव करता है। Gaming के लिए आपको 2400 DPI enough होती है। सो गाइज़ आपको ये साइड में दो बटन दिख रहे होगा, ये फॉरवर्ड बैकवर्ड के लिए है। टोटल इसके अंदर जो है 5 बटन और एक स्क्रॉल व्हील है। स्क्रॉल व्हील भी गाइज़ बहुत ही ज़्यादा औसम है। और गाइज़ यहाँ पे लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और गाइज़ ये एक DPI का हो गया और ये दो साइड में हो गए। तो टोटल यहाँ पे 5 बटन और एक स्क्रॉल व्हील है। सो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसे लगी आप जो कमेंट करके बताना। Thanks for watching this video and don't forget to subscribe my channel. और गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें and शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.